जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। तो दोस्तों, रशिया अपने सोवियत यूनियन के जमाने के रुतबे को फिर से वापस लाने का प्रयास कर रहा है और इसके लिए सबसे पहला फोकस रशिया का हथियारों के एक्सपोर्ट मार्केट में अपने पुराने दबदबे को वापस लाना है। वैसे अगर देखें तो 2013-14 से ही रशिया ये रुतबे को वापस लाने की तरफ आगे बढ़ रहा है, लेकिन हाल ही में रशिया को टैंक के क्षेत्र में एक बहुत बड़ा बढ़ोतरी मिला है। हाल ही में Rostec कॉर्पोरेशन की तरफ से बताया गया है कि छह ऐसे देश है जो रशिया से T-14 Armata टैंकों को परचेस करना चाहता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को रशिया के T-14 Armata टैंकों के एक्सपोर्ट को लेके किस तरीके से रशिया द्वारा आगे बढ़ा जा रहा है और इन टैंकों के खासियतों के बारे में हाल ही में रशिया की तरफ से क्या खुलासा किया गया है उसके बारे में बताऊंगा। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, IDEX 2021 के एग्जीबिशन के दरमियान 24 फरवरी के दिन रशिया के Rostec कॉर्पोरेशन की तरफ से अचानक से एक press release में बताया गया है कि रशिया के T-14 Armata टैंकों को लेकर करीबन छह देश इंटरेस्टेड है और संभावित आने वाले समय में इन देशों के द्वारा Rostec कॉर्पोरेशन के इन टैंकों को परचेज किया जाए। पर दोस्तों, इस जानकारी के साथ रशिया की तरफ से उन देशों के बारे में या डील के बारे में या संभावित डील के बारे में कोई भी खुलासा नहीं किया गया। और देखे तो एक तरीके से ये रशिया द्वारा अचानक से एक सनसनी फैलाया गया। ऐसे में सवाल उठने लगा है कि इन देशों में कौन कौन सा देश शामिल हो सकता है जो रशिया के इन टैंकों को परचेज करने की तरफ आगे बढ़े। इस लिस्ट में भारत के नाम को लेकर जहां पे पहले से ही एक तरीके से अंदाजा लगाया जा रहा है, तो वहीं पे संभावित इस लिस्ट में बाकी देशों में कुछ अरब कंट्रीज भी हो सकते हैं। और दोस्तों, इस घोषणा के बाद अब T-14 टैंकों को लेके अब कई सारे जगहों में चर्चा भी हो रहा है। रशिया के T-14 टैंकों को एक नेटवर्क-सेंट्रिक warfare सिस्टम भी कहा जाता है, जबकि IDEX exhibition में रशिया की तरफ से T-14 टैंकों के अलावा कई सारे अन्य हथियारों को भी लाया गया था, जिनमें भारी वजन के infantry fighting vehicle, self-propelled gun, T-90 tank और कुछ अटैक हेलीकॉप्टर भी शामिल था। दोस्तों, T-14 टैंकों के घोषणा के बाद इसके फीचर्स को लेकर भी चर्चा हो रहा है, जहां पे इसका मेन गन और दुनिया के अन्य आधुनिक टैंकों में इस्तेमाल होने वाले मेन गन का भी चर्चा हो रहा है। T-14 टैंकों में 2A82 1M 125 millimetre या फिर 4.92 इंच के स्मूथ बोर कैनन का इस्तेमाल किया गया है, जो पहले के रशियन टैंकों में इस्तेमाल होने वाले 2A46 125 millimetre के गनों को रिप्लेस कर रहा है। दोस्तों, साथ में इन गनों को लेकर यह भी कहा जा रहा है कि इसका क्षमता या फिर बोले तो मजल एनर्जी जर्मन के लेपर्ड 2 टैंकों में इस्तेमाल होने वाले 120 मिलीमीटर के गन के तुलना में अधिक है, जबकि इन टैंकों में अनमैन्ड टोरेट होने की वजह से इसका रीलोड कैपेसिटी भी ज्यादा है और इसी कारण से T-14 Armata tank पर मिनट में 10 से 12 राउंड फायर कर सकता है और साथ में ये एंटी टैंक गाइडेड मिसाइलों को भी फायर कर सकता है, जो करीबन 8 किलोमीटर दूर तक टारगेटों को ध्वस्त कर सकता है। दोस्तों, इसके अलावा इस टैंक में सेकेंडरी हथियार के रूप में 300 राउंड एमुनेशनों के साथ एक 12.7 मिलीमीटर के हैवी मशीन गन और 1000 राउंड एमुनेशनों के साथ एक 7.62 मिलीमीटर के मशीन गन का भी इस्तेमाल किया गया है, जबकि इन राउंडों के अलावा टैंकों के पास एडिशनल 1000 राउंड स्टोरेज भी है। 12.7 मिलीमीटर के मशीन गन को टोरेट के रूफ के ऊपर सेट किया गया है, जो कमांडर साइड के साथ ऑपरेट कर सकता है।
जबकि टोरेट के अंदर सामने के हिस्से में एक पर्टिकुलर गन साइड बनाया गया है, जिसके सहारे 7.62 मिलीमीटर के इस मशीन गन का इस्तेमाल किया जाता है। जबकि दोस्तों, इसके अलावा ये भी कहा जा रहा है कि संभावित इस टैंक को एक 30 मिलीमीटर के ऑटो कैनन के साथ भी फिट किया जा सकता है, जो दुश्मन के लो फ्लाइंग ऑब्जेक्ट जैसे कि फाइटर एयरक्राफ्ट और हेलीकॉप्टरों को मार गिराने में सक्षम होगा। दोस्तों, इन टैंकों में जहां पे एक तरीके से 125 मिलीमीटर के एक घातक स्मूथ बोर गन का इस्तेमाल किया गया है, तो वहीं पे अभी से ये भी कहा जा रहा है कि रशिया भविष्य में इसमें और भी घातक टू ए एटी थ्री एक सौ बावन मिलीमीटर के टैंक कैनन का इस्तेमाल करेगा, जिसे कि पहली बार सन 2000 में रशिया द्वारा टी नाइन्टी फाइव नामक एक टैंक के प्रोटोटाइप में लगा के दुनिया के सामने लाया गया था। और दोस्तों, ये एक नया एक सौ बावन मिलीमीटर के टैंक कैनन का मजल वेलोसिटी T-14 Armata में फिलहाल इस्तेमाल करने वाले 125 मिलीमीटर के घातक कैनन के तुलना में भी अधिक है। जबकि इसके अलावा कहा तो ये भी जा रहा है कि टैंक के रेयर सेक्शन मतलब पिछले वाले हिस्से में संभावित आने वाले समय में एक 30 मिलीमीटर के एंटी एयरक्राफ्ट गन का भी इस्तेमाल किया जाए, जो दुश्मन के हवाई डोमिनेंस को भी काउंटर कर सके। दोस्तों, खाली फायर पावर के मामले में नहीं बल्कि T-14 Armata टैंकों को रशिया के तरफ से इंजन के मामले में भी काफी मजबूत किया गया है। रशियन जानकारियों के मुताबिक T-14 Armata tank में C S T G twelve N three sixty diesel engine का इस्तेमाल किया गया है, जो एक 1500 एच पी का इंजन है। पर थियोरेटिकली रशिया की तरफ से ये भी कहा जाता है कि ये जो टैंक का इंजन है ये 1500 एचपी में नॉर्मली यूज होता है, लेकिन ये 2000 एचपी तक पावर जनरेट कर सकता है और बेसिकली रशिया द्वारा इसे फ्यूचर के जरूरतों को ध्यान में रखते हुए ही बनाया गया है। ऊपर से टैंकों के सर्विस लाइफ को भी मजबूत करने के लिए रशिया की तरफ से ये नया इंजन को ऐसे बनाया गया है कि ये 1500 एचपी की क्षमता के साथ अगर इस्तेमाल होता है तो कम से कम 2000 घंटे तक इसे लगातार इस्तेमाल किया जा सकता है। ऊपर से दोस्तों, इन टैंकों को रशिया की तरफ से एक इलेक्ट्रॉनिकली कंट्रोल्ड इंजन के साथ लैस किया गया है, जिसे एक आधुनिक जमाने के प्रोपल्शन सिस्टम के रूप में भी देखा जा रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक ये इंजन T-14 Armata टैंकों को 500 किलोमीटर रेंज तक ऑपरेट करने का क्षमता भी देता है। इंजन के अलावा इन टैंकों में जो गियर बॉक्स का इस्तेमाल किया गया है वो भी 12 स्पीड ऑटोमेटिक गियर बॉक्स है, जो टैंकों को 80 से 90 किलोमीटर पर आवर के रफ्तार भी प्रोवाइड करता है और साथ में इसमें इस्तेमाल होने वाले ट्रांसमिशन सिस्टम भी इलेक्ट्रॉनिकली कंट्रोल्ड है। दोस्तों, गियर बॉक्स, इंजन और ट्रांसमिशन सिस्टम इलेक्ट्रॉनिकली कंट्रोल्ड होने की वजह से टैंक में काफी ज्यादा स्टेबिलिटी भी होता है और टैंक विषम परिस्थितियों में भी बेहतरीन परफॉर्मेंस करता है। वहीं पे ये भी बताया जा रहा है कि इन टैंकों में फॉरवर्ड और बैकवर्ड दोनों सेक्शनों के लिए ही अलग अलग गियर सिमुलेशन का इस्तेमाल किया गया है, जो दोनों तरफ ही टैंकों को बराबरी का रफ्तार दे सकता है। ट्रांसमिशन के लिए सोवियत यूनियन के जमाने में इस्तेमाल होने वाले पुराने तकनीकों को छोड़ते हुए रशिया की तरफ से हाइड्रोस्टैटिक ट्रांसमिशन सिस्टमों का इस्तेमाल ये नया टैंक में किया गया है। जबकि दोस्तों, इन टैंकों के मूवमेंट और डिप्लॉयमेंट को भी तेज गति करने के लिए रशिया की तरफ से काफी बारीक ध्यान रखा गया है और इसी वजह से आधुनिक टैंक होने के बावजूद रशिया द्वारा इन टैंकों को 48 टन के वजन के दरमियानी रखा गया है, ताकि इसे आसानी से हवाई मार्ग से भी ट्रांसपोर्ट किया जा सके।
इवन भारी भरकम टैंकों को जहाँ पे ऊंचाई वाले एरिया में भी ऑपरेट करने में मुश्किलें होता है तो वहीं पे दुनिया के कई सारे देशों में ऐसे आधुनिक ब्रिजेस नहीं है जो साठ या बासठ टैंक वजन वाले वेस्टर्न कंट्रियों के लेपर्ड या एब्राम जैसे टैंकों को झेल सके। इसलिए माना जाता है कि कई सारे देश रशिया के टैंकों को लेकर इसलिए भी इंटरेस्टेड होता है क्योंकि उनके टेरेन के सिचुएशन और इंफ्रास्ट्रक्चर को देखते हुए ये टैंक बेहतरीन तरीके से ऑपरेट कर सकता है। जबकि रशिया का जो इल्यूजन 76 जैसे ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट है, ये भी ऐसे टैंकों को आसानी से एक जगह से दूसरी जगह तक लिफ्ट कर सकता है, जिस वजह से टैंकों के डिप्लॉयमेंट भी काफी तेज गति हो सकता है। दोस्तों, रशिया के Rostec कॉर्पोरेशन की तरफ से अपने टैंकों के खूबियों को तो गिनाया गया ही, साथ में इस प्रदर्शनी में अन्य इक्विपमेंटों का भी शोकेस किया गया, जिनमें कई सारे महत्वपूर्ण हथियार भी शामिल है। रशिया खाली टैंक के क्षेत्र में अपने आप को आगे नहीं ले रहा है, बल्कि अनमैन एरियल व्हीकल और इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर जैसे इक्विपमेंटों को भी काफी तेज गति से डेवलप कर रहा है। पर दोस्तों, Rostec कॉर्पोरेशन की तरफ से इन छह देशों में से किसी भी देश का नाम फिलहाल बताया नहीं गया है, लेकिन संभावित इनमें भारत एक ऐसा देश हो सकता है, क्योंकि बीते कुछ हफ्तों में यह भी चर्चा किया गया है कि भारत द्वारा शायद रशिया से T-14 Armata जैसे टैंकों को खरीदा जा सकता है और ये संख्या करीबन 500 टैंकों का भी हो सकता है। इवन भारत की तरफ से रशिया से बीते कई दशकों से टैंकों का परचेस किया जा रहा है, जिनमें टी फिफ्टी फाइव टैंकों से शुरू करके टी सेवेंटी टू और T-90 जैसे आधुनिक टैंक भी शामिल है। फिलहाल भारत T-90 टैंकों को अपने ही देश में निर्माण कर रहा है और 2028 तक ऐसे टैंकों को निर्माण करने के लिए रशिया और भारत के बीच में पिछले सालों में समझौता हुआ। ऐसे में भारत जिस तरीके से आत्मनिर्भर भारत के संकल्प की तरफ आगे बढ़ रहा है, उसमें तो टैंकों के परचेजों को लेके संदेह आ ही रहा है। पर दोस्तों, रशिया जिस तरीके से भारत में टैंकों को निर्माण कर रहा है, इससे एक तरीके से रशिया को ऐसे डीलों में बढ़ोतरी भी मिलेगा। दोस्तों, भारत का भी फ्यूचर जनरेशन के टैंकों को बनाने का एक प्रोजेक्ट है और जिसमें T-14 Armata tank भी एक तरीके से फिट होता है। पर अब तक ना ही रशियन और ना ही इंडियन अथॉरिटी की तरफ से कभी भी 500 T-14 टैंकों को खरीदने का कोई भी घोषणा किया गया या कोई भी पब्लिक फोरम में जानकारी अवेलेबल किया गया। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।